नमस्कार, सभी शिक्षार्थियों का स्वागत है सरकारी बजट एवं अर्थव्यवस्था विषय पर चर्चा के भाग दो में। आज की चर्चा में हम बजट संतुलन की बात करेंगे। बजट में घाटा हो सकता है या बजट संतुलित या अधिशेष बजट हो सकता है। तो आइए प्रारंभ करते हैं घाटे पर चर्चा। सरकारी बजटीय घाटा, ये जो शब्द है इसका प्रयोग अब इतना प्रचलन में नहीं है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे के बजट से बजटीय घाटा सरकार का जो बजट विवरण आता है प्रतिवर्ष उसमें प्रदर्शित नहीं किया जाता है। सरकारी बजटीय घाटे से अर्थ है जब सरकार की कमाई अपने खर्चों से कम हो। अगर हम एक परिवार का उदाहरण लें, कोई भी परिवार घाटे में होता है जब उसकी आय उसके व्यय से कम होती है, तो इसी प्रकार सरकार का भी बजटीय घाटा हो सकता है जब सरकार राजस्व प्राप्तियों से अधिक व्यय करती है। अगर एक समीकरण के माध्यम से हम इसको देखना चाहें तो हम कह सकते हैं कि सरकार का कुल व्यय, जिसमें राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय दोनों सम्मिलित हों, उसमें से हम कुल प्राप्तियों को घटा दें और कुल प्राप्तियों में भी पुनः राजस्व प्राप्तियां और पूंजीगत प्राप्तियां सम्मिलित होती हैं, तो यह कहलाता है सरकारी बजटीय घाटा। राजस्व घाटा, सरकारी बजटीय घाटे में इस चर्चा में हम तीन प्रकार के घाटे पर चर्चा करने वाले हैं। उसमें से प्रथम है राजस्व घाटा और इसके पश्चात हम दो प्रकार के घाटों के बारे में चर्चा और करेंगे। तो राजस्व घाटा जो है उसको समीकरण के माध्यम से हम कह सकते हैं कि यह राजस्व व्यय एवं राजस्व प्राप्तियों का अंतर होता है। जब राजस्व प्राप्तियां राजस्व व्यय से कम हो तो ऐसे में राजस्व घाटा उत्पन्न होता है सरकार का। राजस्व प्राप्तियों से अधिक राजस्व व्यय को हम राजस्व घाटा कहते हैं। अर्थव्यवस्था के अन्य क्षेत्रों की बचतों का उपयोग सरकार ऐसे में उपभोग के लिए कर रही होती है। हमारे पिछले भाग में आपने जाना कि राजस्व व्यय जो होता है सरकार का, वो सरकार की जो निरंतर होने वाले खर्च हैं, उसके कर्मचारियों को किए जाने वाले भुगतान हैं या फिर जो उसने ऋण लिए हुए हैं उन पर किए जाने वाले ब्याज के भुगतान के लिए होने वाला खर्च होता है। तो ऐसे में अगर सरकार का राजस्व घाटा उत्पन्न हो रहा है तो हम कह सकते हैं कि अर्थव्यवस्था के अन्य क्षेत्रों की बचतों का उपयोग सरकार अपने उपभोग के लिए कर रही है या फिर सरकार निर्बचत कर रही है और ऋण ग्रहण उसको करना पड़ रहा है। ऋण ग्रहण से तात्पर्य हमारा यहाँ यह है कि सरकार अपने जो उसके निरंतर होने वाले खर्च हैं, जिनको हम राजस्व व्यय की श्रेणी में रखते हैं, उनके लिए ऋण का सहारा सरकार को लेना पड़ रहा है। अगर सरकार ऐसा करती है तो सरकार को भविष्य में ऋण का भुगतान ज़्यादा करना पड़ेगा और साथ ही साथ ब्याज का दायित्व भी उत्पन्न होता है। भविष्य में सरकार को ज़्यादा ब्याज भी चुकाना पड़ेगा। सरकार पूंजीगत व्यय अथवा कल्याण संबंधी व्यय घटाती है क्योंकि सरकार राजस्व घाटे को नियंत्रित करना चाहती है, तो ऐसे में सरकार को ये पूंजीगत व्यय और कल्याण संबंधी व्यय घटाने पड़ते हैं क्योंकि उसके राजस्व व्यय जो हैं वो अधिक हैं।
अगर सरकार पूंजीगत व्यय घटाती है तो ऐसे में विकास की जो दर है वो धीमी पड़ सकती है, और अगर सरकार कल्याण संबंधी व्यय को घटाती है तो ऐसे में देश में कल्याण का स्तर घट सकता है या उस पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। तो यह था राजस्व घाटा। और अब चर्चा करते हैं राजकोषीय घाटे के बारे में। राजकोषीय घाटा यह सरकार के कुल व्यय और ऋण ग्रहण को छोड़कर कुल प्राप्तियों का अंतर है। अगर हम कुल व्यय और कुल प्राप्तियों के अंतर को देखते हैं तो वह कहलाता है बजटीय घाटा, जिसके बारे में अभी हमने चर्चा में कहा कि उसके बारे में अब बजट में नहीं चर्चा की जाती है। लेकिन राजकोषीय घाटा है कि कुल व्यय में से उन प्राप्तियों को घटा दे जिसमें ऋण ग्रहण सम्मिलित नहीं है। तो सकल राजकोषीय घाटा को अगर हम एक समीकरण के माध्यम से समझना चाहें तो हम कह सकते हैं कि कुल व्यय में से हम ऐसी राजस्व प्राप्तियों को घटाएँ जिसमें गैर ऋण से सृजित पूंजीगत प्राप्तियाँ और सम्मिलित हों। तो सारी की सारी पूंजीगत प्राप्तियाँ उसमें सम्मिलित नहीं होती हैं, केवल गैर ऋण से सृजित पूंजीगत प्राप्तियाँ सम्मिलित होती हैं। ऋण से सृजित पूंजीगत प्राप्तियाँ होती हैं जब सरकार ऋण लेती है विदेशों से या अपनी जनता से ऋण ले सकती है। लेकिन गैर ऋण सृजित पूंजीगत प्राप्तियाँ होती हैं जैसे सरकार विनिवेश कर रही हो अपने सार्वजनिक उपक्रमों में, उससे प्राप्त जो पूंजीगत प्राप्तियाँ होती हैं उनको हम यहाँ सम्मिलित करते हैं। तो कुल व्यय में से अगर हम राजस्व प्राप्तियों को घटा दें और गैर ऋण सृजित पूंजीगत प्राप्तियों को घटा दें तो हमें प्राप्त होता है सकल राजकोषीय घाटा। सकल राजकोषीय घाटा को प्राप्त करने के लिए एक और विधि का हम प्रयोग कर सकते हैं, या यूँ कहें कि एक और समीकरण के सहायता से हम इसको प्राप्त कर सकते हैं। निवल घरेलू ऋण ग्रहण, और उसमें जोड़ दें भारतीय रिजर्व बैंक से प्राप्त किया गया ऋण ग्रहण, और साथ ही साथ इसमें जोड़ दें विदेशों से प्राप्त किया गया ऋण ग्रहण। इन तीनों का अगर हम जोड़ कर दें तो हमारे पास आ जाती है सरकार के द्वारा लिया गया कुल ऋण। तो हम कह सकते हैं कि सकल राजकोषीय घाटा सरकार के द्वारा लिया गया सकल ऋण है। तो इसके सहायता से भी हम सकल राजकोषीय घाटा की गणना कर सकते हैं। और तीसरा तरीका है हमारे पास कि राजकोषीय घाटा बराबर होता है राजस्व घाटा, जिसके बारे में हमने अभी चर्चा की थी, और उसमें हम जोड़ दें पूंजीगत घाटा, और इस पूरे में से हम घटा दें गैर ऋण से सृजित पूंजीगत प्राप्तियाँ। तो यह था हमारा राजकोषीय घाटा। राजकोषीय घाटा और राजस्व घाटा, इन दोनों के बारे में अभी हम और सरकारी आंकड़ों का प्रयोग कर भी चर्चा करने वाले हैं। अब बात करते हैं प्राथमिक घाटा के बारे में। प्राथमिक घाटा यह वह शेष है जो राजकोषीय घाटे में से ब्याज अदायगी को घटाने पर प्राप्त होता है। अगर हम समीकरण के तहत इसको कहना चाहें तो हम कह सकते हैं कि सकल प्राथमिक घाटा बराबर होता है सकल राजकोषीय घाटा और उसमें से निवल ब्याज दायित्व को घटा दें। सकल राजकोषीय घाटा कैसे प्राप्त करते हैं यह अभी आपने जाना चर्चा में, और उसमें से अगर हम सरकार के जो दायित्व हैं ब्याज के उनको घटा दें, और वे ब्याज के दायित्व हम किस प्रकार से जानते हैं एक बार कि कैसे उनका उनकी गणना करते हैं हम।
निवल ब्याज दायित्व जो होते हैं सरकार के, वो बराबर होते हैं निवल घरेलू परिदाय पर सरकार द्वारा ब्याज अदायगी और उसमें से घटा दें निवल घरेलू परिदाय पर सरकार द्वारा ब्याज की प्राप्तियाँ। सरकार यानी केंद्र सरकार हो सकता है राज्य सरकारों को ऋण दे और उस पर ब्याज प्राप्त करे, और साथ ही साथ यह भी संभव है कि सरकार ने ऋण लिया हो विदेशों से, वहाँ ब्याज की अदायगी करे या जनता को ब्याज की अदायगी करे। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि निवल घरेलू परिदाय पर सरकार द्वारा ब्याज अदायगी में से निवल घरेलू परिदाय पर सरकार द्वारा ब्याज प्राप्तियों को घटा दिया जाए तो हमें प्राप्त होता है निवल ब्याज दायित्व। और इस निवल ब्याज दायित्व को अगर हम सकल राजकोषीय घाटा में से घटा देते हैं तो हमें प्राप्त होता है सकल प्राथमिक घाटा। अभी तक आपने तीन प्रकार के घाटे जाने, जिसमें प्राथमिक घाटा, राजस्व घाटा और राजकोषीय घाटा पर हमने अभी चर्चा की। आइए सरकारी आंकड़ों का प्रयोग कर एक बार इनको और विस्तार से जान लेते हैं। यहाँ देखिए, घाटों के अनुमान दिए गए हैं सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में। ये आंकड़े आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 से लिए गए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर एक में राजस्व प्राप्तियाँ दी गई हैं, ए जमा बी लिखकर। अगर आप देखें तो राजस्व प्राप्तियाँ सकल घरेलू उत्पाद का आठ दशमलव दो प्रतिशत हैं, जिसमें कर राजस्व छः दशमलव नौ प्रतिशत है और गैर कर राजस्व एक दशमलव तीन प्रतिशत है। इन आंकड़ों को देखकर आप जान सकते हैं कि कर राजस्व जो है वो एक बड़ा भाग होता है राजस्व प्राप्तियों का। पॉइंट नंबर दो को अगर आप देखें तो राजस्व खर्च यहाँ पर दिया गया है, जिसमें ब्याज की अदायगी दी गई है, प्रमुख उपदान दिया गया है और रक्षा व्यय दिया गया है। आप देख सकते हैं कि राजस्व खर्च जो है वो सकल घरेलू उत्पाद का दस दशमलव छः प्रतिशत है। अगर हम बिंदु नंबर एक और बिंदु नंबर दो पर दिए गए आंकड़ों का अंतर प्राप्त करें तो बिंदु नंबर तीन पर आप देख सकते हैं राजस्व घाटा यहाँ दिया गया है। राजस्व घाटा जैसा कि यहाँ दिखाया गया है कि पॉइंट टू और पॉइंट वन का अंतर है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि राजस्व प्राप्तियाँ आठ दशमलव दो प्रतिशत है सकल घरेलू उत्पाद का और राजस्व खर्च जो है वो दस दशमलव छः प्रतिशत है सकल घरेलू उत्पाद का। तो अगर इन दोनों का अंतर अगर हम देखते हैं तो दो दशमलव तीन प्रतिशत आता है और यह एक लगभग हम कह सकते हैं कि दस दशमलव छः में से आठ दशमलव दो को घटाने पर दो दशमलव चार प्राप्त होता है। लेकिन ये फिगर्स जो हैं या ये जो आंकड़े हैं ये लगभग में हैं, तो इस पर आप चिंतित ना हो कि ये बराबर क्यों नहीं आ रहा है, लेकिन ये वास्तविकता में हमेशा ये बराबर होते हैं।
आप यहाँ देख सकते हैं रक्षा व्यय जो है हमारे बजट का लगभग एक प्रतिशत है, तो आपको समझ आएगा कि रक्षा व्यय एक मुख्य हमारा राजस्व खर्च है। इसके आगे बढ़ते हैं बिंदु नंबर चार पर। यहाँ आप देख सकते हैं पूंजीगत प्राप्तियाँ दी गई हैं। पूंजीगत प्राप्तियों में आप देख सकते हैं ऋण की वसूली, जो केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को ऋण दिए थे उनकी अगर सरकार ने वसूली की है तो वो ज़ीरो दशमलव एक जीडीपी का भाग है। और बी पर आप देख सकते हैं अन्य प्राप्तियाँ, जिसमें मुख्यतः सार्वजनिक क्षेत्र की इकाई का विनिवेश है, तो शून्य दशमलव चार प्रतिशत हमारे सकल घरेलू उत्पाद का। और सी पर आप देख सकते हैं ऋण ग्रहण एवं अन्य दायित्व, ये तीन दशमलव चार प्रतिशत है। इस प्रकार आप देख सकते हैं कि पूंजीगत प्राप्तियां हमारी कितनी हैं। और इसके बाद बिंदु नंबर पाँच पे आप देखिए कि पूंजीगत व्यय कितना है, एक दशमलव छः प्रतिशत है हमारा ये सकल घरेलू उत्पाद का भाग। बिंदु नंबर छः पर दिया गया है गैर ऋण प्राप्तियां, ऐसी प्राप्तियां जिसमें सरकार की देनदारी या देयता उत्पन्न नहीं होती है। तो गैर ऋण प्राप्तियों में हम कह सकते हैं कि नंबर एक और नंबर चार का ए और नंबर चार का बी, इनको अगर हम जोड़ दें तो ये कहलाती हैं गैर ऋण प्राप्तियां। जब हम राजकोषीय घाटा की गणना करेंगे तो वहाँ ये बहुत महत्वपूर्ण होगी यह जानकारी। इसके बाद बिंदु नंबर सात पर आइए। यहाँ कुल व्यय दिया गया है सरकार का, जिसमें राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय दोनों को हम जोड़ देंगे। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि कुल व्यय सरकार का बिंदु नंबर दो से और बिंदु नंबर पाँच से बराबर होना चाहिए सात ए और सात बी के। यहाँ आप देख सकते हैं कि कुल व्यय जो है सरकार का दो दशमलव दो प्रतिशत आ रहा है। और अब चर्चा करते हैं हम राजस्व घाटे के पश्चात राजकोषीय घाटा और प्राथमिक घाटा की। बिंदु नंबर आठ देखिए, यह बहुत महत्वपूर्ण है। और बिंदु नंबर नौ पर दिया गया प्राथमिक घाटा, यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। राजकोषीय घाटा में आप देख सकते हैं कि बिंदु नंबर सात पर दिए गए आंकड़े जो हैं उसमें से आप नंबर एक को घटाएं और उसमें से चार ए पर जो आपको आंकड़े दिए हैं उनको घटाएं और चार बी पर जो आंकड़े दिए गए हैं उनको घटाएं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि राजकोषीय घाटा जो है वो कुल मिलाकर के तीन दशमलव चार प्रतिशत है हमारे सकल घरेलू उत्पाद का। और प्राथमिक घाटा आप प्राप्त कर सकते हैं। बिंदु नंबर आठ में आपने पाया कि राजकोषीय घाटा हमें दिया गया है। अभी चर्चा में आपने जाना था कि राजकोषीय घाटा जो है उसमें से हम निवल देयता जो है सरकार की ब्याज की, उसको अगर हम घटा देते हैं तो यहाँ देख सकते हैं कि बिंदु नंबर आठ में से अगर दो को घटा दिया जाए तो दो में आप देखिए कि सरकार की ब्याज अदायगी दी गई है दो ए पर, तो अगर आठ में से आप दो ए को घटा दें तो प्राप्त होता है शून्य दशमलव तीन। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि सरकार का प्राथमिक घाटा जो है वो शून्य दशमलव तीन प्रतिशत है कुल सकल घरेलू उत्पाद का। और प्राथमिक घाटा जो है वो मुख्यतः उसमें हम कह सकते हैं कि सरकार की जो ब्याज अदायगी का जो भार है वो उसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
इस चर्चा में अभी तक आपने तीन प्रकार के घाटों के बारे में जाना और सरकारी आंकड़ों का प्रयोग करने के साथ साथ आपने देखा कि किस प्रकार से हम इन घाटों की गणना कर सकते हैं और ये सभी जो आंकड़े थे ये आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 का प्रयोग कर आपके सामने प्रस्तुत किए गए हैं। अब इस चर्चा का अंतिम भाग है, वो है लिंगगत बजट। सरकार ने वर्ष 2005-6 से इस पर चर्चा प्रारंभ करी है। प्रथमतः 2005-6 का जो बजट था उसमें इसको प्रस्तुत किया गया। सरकार की लिंग संबंधी वचनबद्धताएं हैं। सरकार लिंग संबंधी किसी भी प्रकार का भेद मिटाना चाहती है और दोनों ही लिंग, चाहे पुरुष है या महिलाएं हैं, उनके लिए या उनके कल्याण का स्तर हो या उनके लिए अर्थव्यवस्था में उपलब्ध जो अलग-अलग अवसर हैं उनकी समानता का विषय हो, तो किसी भी प्रकार की असमानता जो लिंग के आधार पर हो उसको सरकार मिटाना चाहती है। तो वर्ष 2005-6 के बजट में इस पर विस्तार से चर्चा की गई। सरकार की लिंग संबंधी वचनबद्धताओं को बजटीय वचनबद्धताओं में रूपांतरित करने का ये एक प्रयास था। स्त्री सशक्तिकरण के लिए विशेष पहल की जाए और स्त्रियों के लिए विभाजित संसाधनों के उपयोग का परीक्षण, ये इसके प्रमुख उद्देश्य थे। वर्ष 2006-7 का बजट जब प्रस्तुत किया गया तो उसमें इन वचनबद्धताओं को विस्तार प्रदान किया गया। सरकार ने बजट का आवंटन हो या फिर बजट के आवंटन के साथ साथ भिन्न भिन्न जो सरकारी योजनाएँ हैं उनको लागू करने की बात हो, तो सरकार ने यह निश्चय किया कि लिंगगत किसी भी प्रकार का भेद जो है अर्थव्यवस्था में ना रहे, उसके लिए सरकार गंभीर दिखाई दे और गंभीरता से उस पर कार्य करती रहे। तो सरकारी बजट और अर्थव्यवस्था पर चर्चा में जो भाग दो था, इसमें आपने जाना कि बजटीय घाटा क्या होता है, उसके पश्चात आपने जाना कि राजस्व घाटा क्या होता है, राजकोषीय घाटा क्या होता है और प्राथमिक घाटा क्या होता है। आपने साथ ही साथ इस चर्चा में यह भी समझ उत्पन्न करी है कि बजट जो है वह संतुलित हो सकता है, उसमें अधिशेष भी उतना ही संभव है। अगर सरकार का जो व्यय है वो उसकी प्राप्तियों से अगर कम होता है तो ऐसे में बजट अधिशेष होता है। तो यह राजस्व अधिशेष भी हो सकता है, राजकोषीय अधिशेष भी हो सकता है और प्राथमिक अधिशेष भी उतना ही संभव है। ऐसा नहीं है कि अर्थव्यवस्था में हमेशा घाटा ही होता है। तो इस चर्चा को हम विराम देते हैं। सभी शिक्षार्थियों का इस चर्चा में सम्मिलित होने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।